किया ने अपनी वाइल्ड वाइड डिजाइन SUV सॉनेट को लॉंच कर दिया है 6.71 लाग की एक प्राइस में कुछ-कुछ लोगों का यहां तक एक्सपर्ड कभी पहले से यह कहना था कि सॉनेट आठ सव लाग रुपे से लॉंच वेगी और 13-14 लाग तक जाएगी एक शुरू लॉपे तक में जा सकती है और लॉंच भी लगबग इतनी प्राइस में होई है चलिए वापस टॉपिक पर आते हैं किया वाले हमेशे अपनी गाड़ी के प्रोशर को ऐसा बनाते हैं कि नॉर्मल आदमियों उसको समझ ही नहीं सता है कि मतलब सब इतना कंफ्यूदिंग रह है कि हो साथ हुआए वाले वालों है हमेशा की तरह गलती हर कार वह कौन सी गलती है ब beliefs क्राइपर अपनी को सबस्कर्राइब में ठीक तो ल्वर लूंट palp prefix को टें में तो प्ल में पर से एक उपर वियरेंट हेच टी के उसके उपर हीinkस हेच फिए फिरेक्स और मंड़क चुअप एच प्लस सब्सक्राइब लाएंच उसमें से एक की वियरेंट ़ा इस मिलते हैं और इंगिंगन और ट्रांस्मिशन ऑप्शन्स के साब से इन में 6 वेरिंट्स को 17 वेरिंट्स में डिवाइड किया है तो चलो सबसे पहले शुरू करता है अपन बेस वेरिंट एच टी इस वेरिंट में अपने को 1.2 लिटर का पैट्रोल एंजन मिलता है जो कि 6.7 लैक रूपीस पर मिलता है एक प्राइस और एक और 1.5 लिटर का दीजल एंजन मिलता है जो कि 8.05 लैक रूपीस से शुरू होता है एक प्राइस न्यू डैली के साथ से और बेस वेरेंट में अपने को आप्टमेंटर ट्रश्मिशन को अपशन नहीं मिलेगा, दोनों में मैनूवल अपने को मिलता है अब चलो मस्ट इन्पर्टेन्ट जहने के अपने को इस वेरेंट में मिलती है तो शेफिटी के नाम पे इस गाड़ी में अपने को एंटी लोग ब्रेकिंग शिस्टम, डूवल एयर बैक्स, एलेक्रोनिक ब्रेक दिस्टिबिशन, रियर पार्टमिंस, और एमर्जन स्टॉप सिंगनल जैसे फीचर्स मिलते हैं, जैसे सेफटी फीचर्स अपने को इस गाड़ी में मिलते हैं, अगर आपन बात करें, कॉंफर अपने को इसमें 15 इंच की स्टील रिम्स मिलते हैं, वील कैप्स के साथ, एक सीट्स, लेजर कॉप्शन नहीं है, मैनुवल, एसी वेंट्स, टेल एडजिस्टेवल, स्टेरिंग, फ्रंट पावर विंडोस, रियर में नहीं मिलते हैं, और अपने को इसमें पैट सेंशन दो लॉक एंड फ्रंट एंड रियर चार्जिंग सॉकेट, जो कि अच्छी बात है, अपने को इसमें इलेट्रिक लिए अजिस्टेवल ओ आविम से मिलते हैं, सेंटर लॉक इंग का फीचर भी मिलता है, रियर रियर इसीवेंट्स मिलते हैं, और अपने को फ्रंट सीट एजिस ओ गई और सेल टॉस हो गई, उनमें टाइगन नोस के लिए टॉप सेकिंड टॉप ऐसी वेरियर इसमें देता था पर इस वापने को बेस से मिलते हैं, जो कि काफी अच्छी बात है, अब बात कर सो इसकेड बेस हैं जो कि है एच्टी के वेरियर इस रियर इस वेरियर जो की 8.99 लाग रोपीज का मिलता है यानि की 9 लाग रोपे का मिलता है और ये 94,000 महेंगा है बेस बेस वेरेंट के उसमें और दोनों में अपने को मैनुल ट्रांस्मिशन मिलता है आटोमेटिक आप्शन नहीं मिलता है तो चलो अब देख लेते हैं अपने को पॉण कौन से कंफर्ट कंवियनस के फीचर नहीं मिलता है तोला इंची की स्टील टायर्स मिलेंगे सेमी लेधर सीट्स मिल जाएंगे अपने को हाइट अजिस्ट्र ड्राइवर सेट्स की लेसेंट्री अब इसे फॉर पावर विंडोस अभी सेप्स दो यह मिल रहीं थी फॉलो में हैड लेंट सेट्स होल्डर अपने को स्क्रीन मिलेगी जिसमें अपने ब्लुथूस से कनेट कर अपने को यहाँ पर स्टेरिंग मौटर्ट कंट्रोल में मिलने लगेंगे अपने को स्टेरिंग मौटर्र कंट्रोल यह कुछ फीचर्स नो जो टो कि अपने को एच टी के में मिल जाता है बेसे श्टी के मुकाबले और सेफ्टी पीचर्स अपने को वह्यों मिलते है जो कि बेसे अपने को मिलता है चलो अब अपने से एक वेरिएंट और ऊपर चलते हैं और । के बात करते हैं जो कि मिड्वेरियंट इस वेरियंट से आपको ट्रांस्मिशन मिलना इस्टार्ट हो जाता है तो इसमें अपने को पहला वन पॉंट टू लेटर का पेटरोल एंगेन मिलता है जो कि 86,000 रुपीज महेंगा है HTK वेरिंट से अगर अगर अपने प्राइसे बात करें तो यह 8.45 लाक रुपीज तक पढ़ता है इसके बाद अपने को एक सेकेंड एक और इंगन मिलता है जो कि वन लिटर का पैट्रोल इंगन है जो कि 9.49 लाक रुपीज तक पढ़ इसके बाद अपने को इसमें दो डीजल इंगन मिलता है एक है 1.5 लिटर का डीजल इंगन जो कि मैनुल ट्रांस्मिशन में है और यह अपने को एच्टी के वेरिंट से 50,000 रुपीज महेंगा पढ़ता है नाइन अपने को इसकी इस डीजल इंगन जी प्राइस नाइन पॉ नाइन लाइक रुपीज सकी पढ़ती है एक और है 1.5 लिटर का डीजल इंगन जो कि आटोमेंटर ट्रांस्मिशन के साथ है उसकी प्राइस है 10.39 लाइक रुपीज एक्टोरूम प्राइस न्यू डैली के साब से चलो अपन देख लेते हैं HTK ब्लेस वेरिंट में अपने क अपने को और अपने को और मिलने लगेंगे इस वेरिंट से इसके बाद रियर पार्किंग कैमरा और ड्राइवर रियर व्यू मॉनिटर और अगर आप DCT आटोमेटिक खरीते तो आपके स्टेंडर सेफ्टी फीचर के लावा इलेट्रोनिक इस्टिविटी कंड्रोल, हिल स्टार्ट असेस्ट, वी ऐसी, ब्रेक असेस्ट जैसे फीचर मिलते हैं इसके लावा और अपनों को मिलते हैं तो यह सब अपने को अपनों को अच्छे फीचर्स मिलते हैं और उपर चलते हैं और बात करते हैं टॉप वेरियंट ह्टी एक्स के उसमें इस गाड़ी में आप फिर चाहे इसका पैट्रोल एंजन लो या फिर इसका डीजल एंजन लो दोनों में आपको में आपको मेड वेरियंट के साब से पचास हजार रुपे ज्यादा ही देने पड़ेंगे इसमें अपने को वन लीटर का पैट्रोल एंजन मिलता है जो की आई एम्टी ट्रांस्मिशन है इंटेलीजेंट मैनूल ट्रांस्मिशन जो की 9.99 लैक रुपी स्टा पढ़ता है यान अब बात कर लेते हैं पचास हजार रुपे ज्यादा जैने पे सेकंड टॉप विरंप अपने को क्या क्या फीचर्स मिल जाते हैं आई सॉफिक चाइल्ड सीट्स एलेटी हेड लैंप एलेटी डियारेल विच इंडिकेटर्स रियर डिफोगर एंड वाइपर सं रूप डू यह आम रेस्ट तो अपने को इतने सारे फीच्चर्स मेल जाते हैं अर चलो इससे एक वेरिंट ओर उपर बात करते हैं डॉर यह तोप ह्टू एक्स बस वेरिंट की यह वेरिंट में भी अपने नो comments logo pave limits रम आम लीचन मेन ब downloading मिल जाते हैं इसमें अपने को इसमें एक और एंजन मिलता है जो कि 1.5 लिल्टे का डीजल एंजन है और इन दोनों एंजन के प्राइस 11.65 लाक रूपीज है और दोनों ही एंजन अपने को अगर आप खरीचते हैं डीजल या पैट्रोल तो आपको 1.6 लाक रूपीज ज्याद ही देने पड़ें य 16-inch crystal-cut alloy wheel, leather and fabric seat, sound mode light, LED sound mode light, wiper with washer, 10.25-inch input environment system, screen HD, Volvo connective technology, both premium 7 speakers, ventilated driver co-driver seats, smart air purifier with virus and bacterial protection, digital instrument cluster, voice recognition, smart watch connectivity, day-night IRVM automatic, dual-tone body color wala feature million लापीज़ प्राइस 11.6 लाक रूपीज़ प्राइस 12.6 लाक रूपीज़ प्राइस 12.6 लाक रूपीज़ प्राइस 12.6 लाक रूपीज़ प्राइस 12.6 तो आप देख साथने, टॉप वेरेंट में अपने को रेगुलर रेगुलर राइन में टॉप वेरेंट में अपने को comfort convenience के फीचर से बहुत अच्छे मिल जाते हैं और ये वेरेंट अपने को एक शुरूम जाके 11.65 लाक रूपीज तक का मिलता है और अगर अगर आपन आन अपने को रेगुलर लाइन के टॉप वेरेंट में मिलते हैं तो भाई ये किया कि हर गाड़ी में प्रॉब्लम है फिर अपन सेल्टॉस देख लेंगे सेल्टॉस के भी रेगुलर लाइन के जो वेरेंट है उसमें भी अपने को यही और्टो वाले सेफटी फीचर्स मिलते हैं कार्नेवल देख लें तो कार्नेवल में भी अपने को यही मिलते हैं कार्नेवल के 20 विरेंट तक में अपने को ऐसी फीचर्स मिलते हैं मैंने एक वी लिए जादा बुरी बात साबित हो सकती है आगे जाके तो चलो छोड़ो इसको अपन इसकी स्पूर्टी लाइंग जी टी लाइंग के वेरियंट के बात करें जो कि है जी टी एक्स प्लस वेरियंट इस लाइन में भी अगर आप कोई से भी इंजन लेता है पैट्रोल इंजन जाफे डीजल इंजन लेते हैं आपको दोनों इंजन लेओगे तो आपको 34,000 रुपीज जादा ही देने पड़ेंगे इसके रेगुलर लाइंग के टॉप वेरियंट के कंपेरिजन में इसमें अपने को वन लीटर का पैट्रोल इंजन मिलता है जो कोई IMT ट्रांसमिशन है यानि Intelligent Manual Transmission में है इसके एक्शो रूम प्रैस इस डेली के साब से 11.99 रुपी तक है यानि 12,000,000 रुपी तक है इसमें 干 wanna एक और एंजन मिलता है जो की ए डीजल इंजन i.5 बितर का डीजल इंजन मिलता है जिसमें अपने को Oh और इस ये भी आपने को डेली के एक्शो रू नाइन लेक यह याने 11,99,99 रुपे तक का याने 12,00,000 रुपे तक का मिलता है इसमें अपने को एक और इंजन मिलता है जो की 1.0 लीटर का पैट्रोल इंजन है जो की DCT की Automated Technology के ऐसमें मिलता है इसके जो प्राइसे से अभी तक रेवील नहीं है पता नहीं चले हैं और इसमें अपने को डीजल इंजन मिलता है जो की 1.5 लीटर का डीजल इंजन है जो आपने को Automated Transmission में मिलता है उसके भी प्राइस अभी तक तो पता नहीं चले हैं यकिनान एक पाद बता दूँ कि यह दोनों जो इंजन हैं इंके प्राइस पता नहीं चले हैं इंके प्राइस लगबाग तेरा लाग रुपे के होंगे अगर इंजन को अभी लॉंच कर दिया जाता तो फिर मार्केट में से यही खवर पहुंच जाती कि मतलब इस अब तक यह दोनों एंजन पुछ जाएंगा आराम से बात कर लेता हैं फीचर के बाइस में तो अपनों को इसमें क्या फीचर मिल जाते हैं HTX Plus variant के साब से 6 airbags अभी तक अपनों को सब Dual Airbags मिल रहे थे Top variant तक में Electronic Stability Control, Hill Start Assist, VSC, Brake Assist सारे फीचर अपनों को अभी सब HT लेंग के DCT ट्रांसमिशन में मिल पा रहे थे इसके लावा front and rear parking sensors, LL wheel में red cap और coupler, GT लेंग का logo और red essence से मिल जाते हैं इसके लावा red essence फ्रंट और यह bumper में मिल जाते हैं साइड में अपने को red line मिल जाती है, अंदर seats पे अपने को seat or staying पे red stitching मिलती है, metallic pedal मिलता है, wireless phone charger मिलता है और traction control और driving modes भी मिलते हैं अपनों को इसमें तो यही कुछ features हैं जो कि आपको HT line के Top variant के comparison में GT line में मिल जाते हैं तो यही दे भाई Kia Sonnet के 6 variants, इंके features, safety features अब बात कर लेते हैं कि कौन जा variant सबस्यादा value for money package प्रवाइड करता है देखिए अगर आपको red work जादा चाहिए, sporty कुछ look चाहिए गाड़ी का या फिर आपको safety जादा से जादा चाहिए है तो फिर आपके पास से एक ही option रहते है, वो है GTX Plus variant लेकिन आपका budget इसता जादा नहीं है और कोई आप अच्छा variant खरीदना चाहते हैं, सस्ता और अच्छा variant तो वो variant है HTK Plus जो की mid variant है पर भाई यह variant भी पूरी तरीके से perfect नहीं है, इसमें भी बहुत बड़ी कमी छोड़ी है किया वालोने भाई, एक तरफ आपको इस variant में projector fog lamps मिल जाते है, auto head lamp जैसे premium feature मिल जाते है, पर आपको इसमें head lamp मिलते है, halogen head lamps, भाई कम से कम आप mid variant में तो projector डाल देते, halogen head lamps आपको म गाड़ियों में SUV में भी 20 variants मिलते है, ताकि visibility लोड़ी अच्छी देखे, और भाई यह variant आपको आपको 8.5 लाक रोपे से शुरू होकर 10.5 लाक रोपे तक मिलते है, और आज के जमाने में 6-7 लाक की गाड़ी में भी अपने को projector head lamps मिल जाते है, और projector head lamps और auto head lamps को कुछ फीच उससे बाद 2 variants, HTX variant में इजदम से इजदम premium feature डाल दिये, यह बाद कुछ मेरे को जमी नहीं, इसलिए mid variant HTK plus complete variant नहीं है, जो कि उसमें projector head lamps नहीं है, अगर आप night driving जादा करते हैं, आपकी आँखे थोड़ी से कम दो रहे हैं, तो आपके पास से एक ही option बचेगा, और आपका जब budget भी सही नहीं है, तो HTX variant आप खरीश सकते हैं, जो कि इसमें अपने को LED head lamps में लेंगे, फुल LED, और इससे अच्छी visibility जो रहती है, वो थोड़ी अच्छी रहती है, compare to halogen head lamps, तो चलो बाई, इस वीडियो के लिए बस इतने ही रखते हैं, मझे comment करके बताएए का आपको जो ये गाड़ी कैसी लगी, कि आप इसको prefer करना चाहेंगे या नहीं चाहेंगे, तो मिलतापन नेक्स वीडियो में अच्छा लग है इस वीडियो को, तो प्लीज इस वीडियो को like कर दीजेगा, चैनल पर कर आप पहली वर है, subscribe कर दीजेगा और bell icon को दावा दीजेगा, मि एक ले बाइ बाइ